नमस्कार दोस्तों, Stock Market Studies में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो मैं आज आपके सामने फिर से कुछ कंपनीज के रिगार्डिंग अपडेट्स लेके आया हूँ। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा और अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सबसे पहले सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलो देख लेते हैं आज के स्टॉक के डिटेल्स के बारे में। तो सबसे पहले मैं डिस्कशन करूंगा एशियन पेंट के बारे में। आप सभी जानते हैं एशियन पेंट इंडिया के नहीं एशिया का सबसे एक बड़ा कंपनी है और इंडियन एशियन पेंट जो है जिसका सबसे ज़्यादा मार्केट कैप है। अगर कोई भी पेंट इंडस्ट्रीज की कंपनी उठा के देख लीजिएगा, जहाँ पे बर्जर पेंट का भी मार्केट कैप बहुत छोटा है एशियन पेंट से। अगर मैं कंपटीटर के हिसाब से बात करूँ तो एशियन पेंट का मार्केट कैप है 3 लाख करोड़ और बर्जर पेंट का कितना, सिर्फ 62,000 करोड़। और यहाँ पे देख सकते हैं कंसाई नेरोलैक के कितना 23,000 करोड़ और एक्सो नोबल्स के कितना 10,000 करोड़, तो इंडिगो पेंट के कितना 6,000 करोड़। तो सोचिए सारे कंपनीज को अगर एक साथ भी जोड़ा जाए ना तो भी एशियन पेंट का मार्केट कैप मतलब क्रॉस नहीं कर पाएंगे, इतना बड़ा कंपनी है। और कुछ दोस्तों ने मुझे कमेंट किया पिछले दिनों में, सर एशियन पेंट क्या अभी बर्बाद होने वाला है? तो मैंने सोचा इस तरीके से बातचीत क्यों किया, तो उसके लिए मैं रिसर्च जब किया तो मुझे कुछ डेटा मिला जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। देखिए यहाँ पे क्या बताया जाए, ग्रासिम, आप सभी जानते हैं ग्रासिम इंडस्ट्रीज किस कंपनी का है, आदित्य बिरला ग्रुप के। अभी सभी जानते हैं आदित्य बिरला, बिरला ग्रुप के ग्रासिम इंडस्ट्रीज में यहाँ पे देख सकते हैं डबल कैपेक्स, यहाँ पे कंपनी के ऊपर डबल कैपेक्स बढ़ाने वाला है 10,000 crore to set up paint business. तो आपको एक चीज में मैं आपको बता दूं, पिछले दिनों में एक वीडियो बना के आपको बताया था कि पीडीलाइट वो भी क्या करने वाला है, पेंट इंडस्ट्रीज के ऊपर यहाँ पे एंट्री होने वाला है। ग्रासिम जो आदित्य बिरला ग्रुप का कंपनी है वो भी क्या कर रहा है, पेंट इंडस्ट्रीज के ऊपर उतर रहा है। तो हर कोई पेंट इंडस्ट्रीज के ऊपर उतर रहा है, तो सोचना कि पेंट इंडस्ट्रीज में कितना ज़्यादा ग्रोथ होगा। अभी ये ग्रोथ किस लिए होगा वो मैं बता दूं। देखिए इंडिया अपकमिंग कुछ ईयर्स में 20 टू 30 ईयर्स में, अ, वर्ल्ड के टॉप 2 रैंकिंग में आने वाला है। इतने बड़े मतलब, अ, ग्रोथ होने वाला है इंडिया का। और इस ग्रोथ कहाँ से होगा, इंडिया के हर बिजनेस से होगा। और देखिए घर घर आप सभी देख सकते हैं, अगर देखिए मान के चलिए आपके हाथ में आज पैसा है तो आप गाड़ी खरीदने के लिए जाएंगे, घर बनाने के लिए जाएंगे, घर में जो लग्जरीज प्रोडक्ट है उसको खरीदने के लिए जाएंगे। अगर आपके पास पैसा ना हो तो क्या करेंगे, तो आप मतलब जीने के लिए जो चीज़ चाहिए, खाना पीना और, अ, मत, सिर्फ खाने के लिए और रहने के लिए छोटा सा घर और पहनने के लिए कुछ कपड़े, बस यही है ना। तो यही चीज़ देखने को मिलेगा अपकमिंग कुछ सीजन में, अपकमिंग ईयर्स में, क्योंकि दिग्गज दिग्गज बड़े बड़े एनालिसिस्ट यही कह रहा है कि अपकमिंग 30 इयर्स इंडिया के लिए सबसे ज़्यादा ग्रोइंग मोड आएगा। और इस ग्रोइंग सिचुएशन में हर कोई इंडस्ट्रीज का ग्रोथ होगा, तो पेंट इंडस्ट्री का भी ग्रोथ होगा, क्योंकि हर घर में पेंट लगेगा, हर जगह पे पेंट लगेगा। देखिए पेंट सिर्फ घर में नहीं लगता, आप गाड़ियों में लेकर हर जगह पे आपको पेंट दिखता है, हर जगह पे आपको पेंट यूज किया जाता है। तो पेंट इंडस्ट्रीज में हर कोई एंट्री होना चाहते हैं। तो यहाँ पे एक चीज, एक बातचीत में बता दूं तो कंपनी पहले 5000 करोड़ का टोटल कैपेक्स लेकर मार्केट में उतरने वाले थे और अभी वो कैपेक्स बढ़ा के डबल कर दिया गया 10,000 करोड़। इसका मतलब पचास पाँच हज़ार करोड़ से वो कैपेक्स बढ़ के हो गया 10,000 करोड़, डबल से भी ज़्यादा कर दिया। और यही चिंता बाकी इन्वेस्टर को लग रहा है कि ग्रासिम जैसे इतने बड़े ग्रुप, आदित्य बिरला इतने बड़े ग्रुप अगर पेंट इंडस्ट्रीज में इतना बड़ा कैपेसिटी बढ़ाते जाए तो क्या कंपनी मार्केट कैप्चर कर लेंगे? बिल्कुल भी नहीं। ये बात आप समझ लीजिए। देखिए आपको मैं एक बात मैं क्लियर करना चाहूँगा। देखिए आप मान के चलिए कोई भी दुकान से माल खरीदारी कर रहे हैं, उसके बाजू में अगर कोई भी दुकान हो जाए तो कुछ कस्टमर वहाँ पे जाएगा, मगर इस दुकान में इतने दिनों जो ट्रस्ट आपके साथ बिल्ड किया, इतने दिनों के जो आपके साथ एक बिजनेस सेटअप किया, क्या आप, आप उस दुकान से दूसरे दुकान में जाएंगे? बिल्कुल नहीं ना। कुछ कस्टमर तो जाएगा, इसका मतलब ये नहीं कि 100 में 100 कस्टमर ही चला जाएगा। तो जिस तरीके से एशियन पेंट मार्केट को कैप्चर किया, उसको गिराना, उसको हराना इतना आसान नहीं है। चाहे वो दस हज़ार क्यों, दस लाख करोड़ भी मार्केट में इन्वेस्ट कर ले, फिर भी उस, उस कंपनी को टक्कर नहीं दे पाएंगे। ये बात आप याद रखना। तो जितने सारे लोग चिंता कर रहे थे कि सर एशियन पेंट में क्या होगा, तो चिंता करने का जरूरत नहीं। मैं इस कंपनी के ऊपर हमेशा बुलिश हूँ और हमेशा बुलिश रहूँगा, क्योंकि इस कंपनी का स्ट्रेंथ आप देखेंगे तो एशियन पेंट का जो सेल्स ग्रोथ है पिछले सालों की तुलना से इस बार अच्छा खासा ग्रोथ हुआ। प्रॉफिट मार्जिन जो है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन देखिए किस तरीके से 1400 करोड़ से 1800 करोड़ तक और 18% से 21% तक कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन का ग्रोथ हुआ। तो इत-, इतने शानदार ग्रोथ होने के बाद आपको लग रहा है क्या कंपनी बर्बाद होगा? आठ सौ साढ़े आठ सौ करोड़ से 1200 करोड़ का मार्केट टोटल नेट प्रॉफिट हुआ। और एक चीज़ मैं और भी आपको दिखा दूं आपके तसल्ली के लिए कि रिजर्व में 10 साल पहले 2000 करोड़ का रिजर्व था और 10 साल के बाद कितना, 15,000 करोड़। तो सोचिए बाकी 10 साल में कितना हो सकते हैं, अराउंड 50,000 करोड़ से भी ज़्यादा होगा, लिख लेना खाते में। तो कंपनी का जो कर्जा है वो तो कर्जा तो है, मगर कंपनी जितना ज़्यादा रिजर्व है वो कर्जा कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। तो फिक्स एसेट भी देखिए लगातार लगातार इंक्रीज होता जा रहा है। तो इतने पॉजिटिव पॉइंट होने के कारण कंपनी के ऊपर कुछ प्रॉब्लम्स नहीं आएगा मेरे हिसाब से। हाँ, आप बोल सकते हैं सर चार्ट पैटर्न में क्या होगा। देखिए चार्ट पैटर्न अभी जिस तरीके से करेक्शन देखने को मिला तो मैं कहूँगा इत, इतना अच्छा मौका शायद आपको दोबारा नहीं मिले। तो मैं आपको बार बार बोल रहा था, जब इस तरीके से इस रेजिस्टेंस को बार सॉरी इस सपोर्ट जोन को बार बार वो रिटेस्ट कर रहा था, मैं आपको बार बार इस तरीके से वीडियो बना के बोला, तब मैं वीडियो मेरे प्रीवियस वीडियो जाकर देख लेना, टेलीग्राम को भी जाकर चेक करना। मैं आपको मेंशन किया था यहाँ पे एक बार नहीं, एक दो तीन चार चार बार ऑलमोस्ट देखा जाए 3 से 4 बार यहाँ पे रिटेस्ट किया इस आ, सपोर्ट को। तो हायर चांसेस था इस लेवल को अगर ब्रेकआउट करे तो बड़ा रैली दिखेगा। देखिए रैली दिखा और कहाँ तक, जो प्रीवियस रेजिस्टेंस था, स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस के साथ सप्लाई जोन था, वही लेवल तक जाकर खड़ा हो गया। अभी यहाँ पे कुछ टाइम तक अगर होल्ड करे और कुछ टाइम बिताने के बाद अगर ब्रेकआउट करे तो नेक्स्ट लेवल रहेगा 3480 रुपीज़ के आसपास। तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए मैं जरूर कहूँगा इस तरीके से कंपनी को ऊपर अगर कभी भी डिस्काउंट में शेयर मिले तो उसको मौका हमेशा उठा लेना। तो नेक्स्ट जो कंपनी जिसके बारे में बात करेंगे उसका नाम है बीएसई लिमिटेड। देखिए बीएसई के बारे में बात करूँ तो बहुत सारे दोस्त ने मुझे कमेंट किया, सर बीएसई के ऊपर अभी क्या करूँ क्योंकि इस कंपनी का जो ग्रोथ है उस तरीके से देखने को नहीं मिला। देखिए इस, इस कंपनी का ग्रोथ कब हुआ था? कोविड के बाद, क्योंकि कोविड के बाद बहुत सारे लोग स्टॉक मार्केट में निवेश करने के लिए आया तो बीएसई को ज़्यादा ग्रोथ हुआ। देखिए जितने सारे लोग स्टॉक मार्केट के ऊपर निवेश कर, करने के लिए आएंगे तो उसका ही उसने मतलब वो सारे कंपनीज के फायदा होगा जो कंपनी स्टॉक मार्केट के रिलेटेड है। और अब सभी जानते हैं बीएसई एक एक्सचेंज है और एक्सचेंज को ज़्यादा फायदा मिलता है क्योंकि जितने सारे लोग ट्रेड करते हैं तो उसका डायरेक्ट इम्पैक्ट किसके ऊपर पड़ता है? एक्सचेंज के ऊपर। जितने सारे कंपनी लिस्टिंग होते हैं तो उस लिस्टिंग गेन में भी कंपनी को फायदा होता है। तो बीएसई के ऊपर 5000 से भी ज़्यादा कंपनीज है और सबसे पुराना एक एक्सचेंज है इंडिया का, इंडिया के नहीं एशिया का, वर्ल्ड का। तो इस तरीके से कंपनीज के ऊपर आपको कभी भी मौका मिले उसका फ़ायदा उठा लेना। और सबसे बड़ी बात, कंपनी के ऊपर अभी जो गिरावट का माहौल है इससे बेस्ट मौका आपको दोबारा नहीं मिलेगा, क्योंकि देखिए कंपनी के ऊपर पिछले जो क्वार्टर्स था उससे कई गुना ज़्यादा इस बार कंपनी का सेल्स इंक्रीज हुआ। एक्सपेंस भी देखिए कंपनी किस तरीके से मेंटेन किया, ऑपरेटिंग प्रॉफिट डबल के आसपास देखने को मिला। तो कंपनी की जो प्रॉफिट मार्जिन है 72 करोड़ से बन चुके हैं 89 करोड़। इसका मतलब जो हर दिशा में कंपनी का ग्रोथ देखने को मिला है, हर दिशा में। तो इससे बढ़िया चीज़ और कुछ नहीं हो सकता। तो मैं उसके साथ कंपनी के मैं रिजर्व के बारे में बात करूं, एक चीज़ मैं बता दूं, देखिए रिजर्व कंटिन्यूसली ग्रोथ, और इस तरीके से कंपनी से आप डर क्यों रहे हैं? क्योंकि जिस कंपनी का कर्जा एकदम जीरो है और जिस कंपनी का return of equity, return of capital employed धमाका जैसे परफॉर्मेंस के हिसाब से चल रहा है, तो इत-, इतना अच्छा खासा कंपनी के ऊपर आपको हमेशा फोकस रखना चाहिए। हाँ, आप कहेंगे सर पी रेशियो हाई है, अगर मैं पी रेशियो चार्ट के हिसाब से आपको दिखा दूं तो ध्यान दीजिएगा, एक टाइम पी रेशियो कितना था, 60 अबव था, आज तो 50% डाउन हो चुके हैं। अगर मैं एवरेज दिखा दूं तो मिडिल, मिडिल में आप दिखा दूं तो 21% है, तो बेस्ट मौका है यही टाइम में। तो बीएसई के चार्ट पैटर्न के बारे में बात करूं तो एक स्ट्रॉन्ग गिरावट के बाद, एक स्ट्रॉन्ग गिरावट के बाद यहाँ पे एक सपोर्ट लिया और उसके बाद देखिए फिर से बूम, और वही रेजिस्टेंस के ऊपर जाकर खड़ा हो गया। अभी मुझे लगता है इस यहाँ पे कुछ टाइम बिताएगा, उसके बाद ब्रेकआउट होगा। अगर इसके बाद ब्रेकआउट हुआ तो नेक्स्ट जो लेवल रहेगा, नेक्स्ट जो लेवल रहेगा वो लेवल है इस लेवल तक 690 रुपीज़ के आसपास। हाँ, अभी जल्दबाजी मत, मत करना एज ए स्विंग ट्रेडर्स लोगों के लिए। हाँ, इन्वेस्टर के लिए कभी भी मौका मिल रहा है, इस मौके को फ़ायदा के हिसाब से उठा लीजिए। और स्विंग ट्रेडिंग वाले ने यही करना कि इस लेवल को ब्रेकआउट होने दीजिए स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम के साथ, तभी इस कंपनी के ऊपर कुछ ट्रेड बनेगा। तो मैं आपको TELEGRAM में भी अपडेट दे दूंगा जब कोई ब्रेकआउट लेवल बनेगा। तो लास्ट जो कंपनी जिसके बारे में बात करूंगा उसका नाम है Apollo Pipes। देखिए Apollo Pipes के बारे में बात करूँ तो इस कंपनी के ऊपर।
एक इस कंपनी के ऊपर बात करूँ तो इस कंपनी एक छोटा सा कंपनी है। कंपनी का मार्केट कैप के हिसाब से टू थाउजेंड सेवन हंड्रेड करोड़ का मार्केट कैप है, मगर कंपनी में बहुत दम है, ये बात मैं जरूर कहूँगा, क्योंकि अपोलो पाइप जो है वो अपोलो ग्रुप के कंपनी है और साथ ही साथ कंपनी में जिस तरीके से ग्रोथ मेंटेन करते हैं वो मुझे बहुत शानदार लगा। जैसे 247 करोड़ से 252 करोड़ तक कंपनी का सेल्स इंक्रीज किया, एक्सपेंस को भी कंपनी कंट्रोल में लेके आया, तो प्रॉफिट मार्जिन को भी कंपनी कंट्रोल में है। तो 11% से 12% तक कंपनी का प्रॉफिट मार्जिन इंक्रीजिंग हुआ। तो इसलिए कंपनी का जो प्रॉफिट है वो नेट प्रॉफिट 16 करोड़ के आसपास पिछले बार का प्रॉफिट था, इस बार वो बन चुके हैं 15 करोड़ के आसपास। इसका मतलब प्रॉफिट मार्जिन जो है वो ठीक-ठाक लेवल में ही देखने को मिल रहा है। तो रही बात कंपनीज के, एक एक चीज़ मैं आपको दिखा, देखिए कंपनी ने फिक्स एसेट कितने परचेज किए। देखिए इस बार कंपनी ने अच्छा खासा एसेट को परचेज किया, पिछले बार के तुलना से डबल के आसपास 42 करोड़ के आसपास फिक्स एसेट परचेज किए थे, इस बार वो बन चुके 73 करोड़ के आसपास। इसका मतलब अच्छा खासा परचेजिंग भी किया जा रहा है। और आप एक चीज़ और भी मैं आपको आपके साथ मेंशन करूँ, कंपनी ने इस बार देखिए फिक्स एसेट को भी इंक्रीजिंग किया कि 230 करोड़ के आसपास था, इस बार बन चुके हैं 280 करोड़ के आसपास। कंपनी ने हर दिशा में कंपनी खुद का जगह बना रहा है, तो कंपनी का रिजर्व भी इंक्रीज हो रहा है, तो हर दिशा में पॉजिटिव है। तो कंपनी के ऊपर फोकस रखना जरूरी है, क्योंकि जब कोई कंट्रीज का ग्रोथ होता है तो हर सेक्टर का ग्रोथ होगा। तो छोटे कंपनी के ऊपर बहुत तेजी से ग्रोथ होता है, क्योंकि वो मार्केट मार्केट को कैप्चर करने के लिए बहुत तेजी से काम करते हैं। तो इस कंपनी के ऊपर जरूर फोकस रखिए। और रही बात चार्ट पैटर्न का, तो कंपनी के ऊपर एक बहुत बड़ा तेजी देखने को मिला है। कंटिन्यूसली ब्रेकआउट होने के बाद इस रेंज को, यहाँ पे स्ट्रॉन्ग जो रेजिस्टेंस है उस रेंज को ब्रेकआउट होने के बाद एक बड़ा ब्रेकआउट हुआ। मगर मैं कहूँगा इतना जल्दबाजी मत करना, क्योंकि कंपनी के ऊपर मेरे हिसाब से एक शार्प गिरावट देखने को मिल सकता है। आप कहेंगे सर क्यों? क्योंकि देखिए एक बार, दो बार और तीन बार, तीन तीन बार जब कोई स्टॉक के ऊपर टॉप बनता है तो हायर चांसेस होते हैं उस लेवल में अगर कंसोलिडेट करे, कुछ टाइम बिताए, उसके बाद फिर से कोई ग्रीन कैंडल और हाई वॉल्यूम के साथ हुआ तो सोचना एक बड़ा रैली आपको दिखेगा। तो जिस तरीके से करेक्शन देखने को मिला, मेरे हिसाब से फिर से वो इस सपोर्ट को टच करेगा और यहाँ पे थोड़ा सा टाइम बिताएगा, उसके बाद ब्रेकआउट हुआ तो इस कंपनी के ऊपर बड़ा रैली आपको देखने को मिल सकता है। तो अपॉर्चुनिटी आपको मिलेगा, तो थोड़ा सा इंतजार करिएगा, थोड़ा सा इस कंपनी के ऊपर फोकस रखिएगा और स्टडी करके इस कंपनी के ऊपर लॉन्ग जर्नी के लिए आप सोच सकते हैं। तो नेक्स्ट जो कंपनी के बारे में बात करूंगा उसका नाम है आयन एक्सचेंज लिमिटेड। तो ये एक देखा जाए तो इंजीनियरिंग कंपनी है, नॉन इलेक्ट्रिक इक्विपमेंट सेक्टर के ऊपर काम करते हैं। तो इस कंपनी ने एक बहुत बड़ा अनाउंसमेंट किया। कंपनी की जो फेस वैल्यू है दस रुपया, वो अभी एक रुपया बनने वाला है। इसका मतलब हर एक शेयर में आपको दस शेयर कंपनी देने वाले हैं और वो भी आपको इसी मान में मिलने वाले हैं। तो इस कंपनी के ऊपर आपका निवेश है तो जरूर फोकस रखना। और ये जो टोटली वीडियो है वो टोटली आपको सिखाने के लिए मैं बनाया हूँ। मैं आपको एजुकेशन पर्पस में सारे डिटेल्स आपके साथ शेयर किया हूँ। ऐसे नहीं कि मैं आपको रिकमेंडेशन कर रहा हूँ कि कल जाके बाय कर लेना, कल जाके सेल कर लेना। आप एक बार रिसर्च करिए, स्टडी करिए, उसके बाद निवेश करिए, क्योंकि आपका काम है रिसर्च मतलब सारे वीडियोस देखना और उसके ऊपर मतलब खुद का रिसर्च लगाना, उसके बाद निवेश करना। और मेरा काम है सारे डिटेल्स आपको दिखाना और आपको सारे डिटेल्स के बारे में एडुकेट करना कि आपको भी पता चले कि कौन सा कंपनी में कितना स्ट्रेंथ है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करना, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। Bye bye.